को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। और आज जो हम बात करने वाले हैं pm kisan के बेनिफिशियरी स्टेटस में बहुत बड़ा बदलाव आ चुका है। पूरी तरह से pm kisan का वेबसाइट बदल चुका है और बेनिफिशियरी स्टेटस चेक करने का जो तरीका है और देखने का जो है बिल्कुल वेबसाइट में बदल चुका है। तो आपको कैसे चेक करना है और कैसे समझना है कि जो भी चौदहवां इंस्टॉलमेंट आपको मिलने वाला है कि आपको मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, या किस तरह से आप बेनिफिशियरी स्टेटस को चेक कर पाएंगे उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए साथ ही हमारे साथ ही हमारे साथ बने रहिए इस वीडियो में और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको सर्च करना है pm kisan. तो जैसे ही आप pm kisan सर्च करेंगे उसके बाद आपके सामने वेबसाइट नजर आ जाएंगे और वेबसाइट पे जैसे ही आप आते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारा बेनिफिशियरी स्टेटस जो कि बिल्कुल बदल चुका है, जो कि यहाँ पे न्यू न्यू दिखाई दे रहा है। और अभी हमारा न्यू अपडेट ज़्यादा दिन नहीं हुआ, दो से तीन दिन हुआ है जो कि अपडेट किए हैं वेबसाइट में, जो कि इस वेबसाइट में बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। और क्या बदलाव हुआ है और किस तरह से आप इसका स्टेटस चेक कर पाएंगे, बेनिफिशियरी स्टेटस कैसे चेक कर पाएंगे, उसके बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ बात करेंगे कि आपका चौदहवां इंस्टॉलमेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा, या जो भी आने वाले बेनिफिट हैं जो कि अगला किस्त जो आपको मिलने वाले थे वो आपको मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा, उसके बारे में भी बात करेंगे। जैसे आप स्टेटस चेक करेंगे इसके बाद अगर कुछ प्रॉब्लम है तो आपको पैसे नहीं मिलने वाले हैं, अगर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है तो आपको pm kisan का बेनिफिट मिल जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि कैसे बेनिफिशियरी स्टेटस आपको चेक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस पे चेक करते हैं तो आप देखेंगे कि पूरी तरह से बदलाव नजर आएंगे वेबसाइट में। यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह से दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पहले कुछ इस तरह से दिखाई नहीं दे रहा था और पूरी तरह से बदल चुका है, जिसके कारण यहाँ पे इस तरह का दिखाई दे रहा है ना। और स्टेटस pm kisan. तो pm kisan का अगर आप स्टेटस चेक करना है तो आप आने वाले समय में और अभी वर्तमान समय में आप इसी वेबसाइट को और ये बदला हुआ वेबसाइट में आप चेक कर पाएंगे। वो पुराना वाला बदल चुका है और आप नए तरीके से चेक कर पाएंगे pm kisan का स्टेटस। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद यहाँ पे आपके सामने कैप्चा दिखाई दे रहा होगा और कैप्चा फिल करने का बॉक्स यहाँ पे हमारे सामने नजर आते हैं। और इसके बाद गेट डेटा पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने डेटा नजर आ जाएंगे। लेकिन डेटा जो आने वाला है वो बिल्कुल बदला हुआ डेटा, बिल्कुल अलग तरीके से डेटा आपके सामने आने वाले हैं। तो अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो यहाँ पे ना वो रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो देख लीजिए, एक नज़र हम इस पे डालने वाले हैं और ये साथ ही साथ आप रजिस्ट्रेशन नंबर बिल्कुल आसान तरीके से निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे ना वो रजिस्ट्रेशन नंबर पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे सामने दो ऑप्शन निकल करके आ जाता है। और दो ऑप्शन जो कि पहले था सिर्फ मोबाइल नंबर के माध्यम से ही आप रजिस्ट्रेशन नंबर को फाइंड कर पाते थे, लेकिन अब यहाँ पे दूसरा बदलाव आ चुका है। यहाँ पे आधार नंबर के माध्यम से भी आप रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं।
लेकिन एक शर्त है कि आपके आधार नंबर में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना जरूरी है, तब आप आधार कार्ड के माध्यम से, आधार नंबर के माध्यम से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर जो भी आप केवाईसी करते समय आप रजिस्टर्ड की है pm kisan के पोर्टल पे ई केवाईसी करते समय, तो आपको वही नंबर यहाँ पे फिल करना है। जैसे आप फिल करते हैं इसके बाद यहाँ पे कैप्चा का ऑप्शन आ जाता है हमारे सामने, आपको कैप्चा फिल कर लेना है। तो चलिए सबसे पहले फटाफट यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिल कर लेना है और कैप्चा फिल करना है। और जैसे गेट डेटा पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्टर्ड नंबर शो कर जाएंगे। तो फाइनली हम यहाँ पे बता चुके हैं, आप आसानी से चेक कर पाएंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल पाएंगे। और निकालने के बाद आपको करना है क्या, फिर बैक बटन पे क्लिक करना है और बैक करके आप पीछे आ जाना है। और आने के बाद फिर से बेनिफिशियरी स्टेटस पे जाना है और जाने के बाद और फिर यहीं पे आ जाना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, जो कि हम निकाल रखे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ऐसे किसान हैं जिन्हों का हम यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस चेक किए हैं, उन लोगों का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ का कैप्चा यहाँ पे फिल करना है। तो फिल करते ही जैसे आप फिल करते हैं आपके सामने बेनिफिशियरी स्टेटस कुछ इस तरह से दिखाई देंगे, जो कि आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह से दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे नाउ और स्टेटस pm kisan एज वन बीस पाँच दो हजार तेईस, यानी कि बीस पाँच दो हजार तेईस को ये वेबसाइट पूरी तरह से बदल चुका है। और बीस पाँच दो हजार तेईस के बाद से आप जो स्टेटस चेक कर रहे हैं कुछ इस तरह के वेबसाइट में, आप इसी वेबसाइट में कुछ बदले हुए तरीके से आप स्टेटस को चेक कर पा रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ जो बात करने वाले हैं वो पर्सनल इंफॉर्मेशन आपके सामने दिखाई देते हैं। जैसे आप नीचे आते हैं ना, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल इंफॉर्मेशन आपके सामने दिखाई देते हैं। पर्सनल इंफॉर्मेशन में क्या-क्या दिखाई दे रहे हैं, तो आपको यहाँ पे देख लेना हो कि पर्सनल इंफॉर्मेशन क्या-क्या होता है हमारे लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर हो सकता है यहाँ पे हमने ब्लर कर दिया है, यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। इसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन का यहाँ पे डेट दिखाई दे रहा होगा। इसके नेम ऑफ फार्मर, फार्मर का नाम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं फादर्स नेम या गार्जियन नेम यहाँ पे आपके सामने शो कर रहा होगा। इसके बाद एड्रेस यानी कि आपका गांव का नाम दिखाई दे रहे होंगे। और इसके बाद मोबाइल नंबर आपका यहाँ पे शो कर रहा होगा। तो ये चीजें हैं हमारे पर्सनल इंफॉर्मेशन में दिखाई दे रहे हैं। जब हम नीचे आते हैं, जब हम नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं कि कुछ और यहाँ पे डिटेल है जो आपको यहाँ पे महत्वपूर्ण होता है, जो कि सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पे जो है ये चीज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण। देख सकते हैं यहाँ पे बेनिफिशियरी के लिए एलिजिबिलिटी यहाँ पे स्टेटस शो कर रहा है। अगर आप एलिजिबल हैं तो यहाँ पे आपको स्टेटस चेक होगा कि आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है, क्या आपको पैसे मिलने वाले हैं या नहीं मिलने वाले हैं। अगर आप एलिजिबिलिटी में स्टेटस में आप चेक कर पाएंगे कि वहाँ तीन ग्रीन टिक मिलेगा तो समझिए आप एलिजिबल हैं इस बेनिफिशरी को प्राप्त करने के लिए, यानी अगले किस्त जो मिलने वाले हैं उनके लिए आप रेडी हैं। तो आप देख सकते हैं इस किसान का एलिजिबिलिटी यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लैंड सीडिंग नो है, एलिजिबिलिटी यहाँ पे लैंड सीडिंग नो है। और यहाँ पे ई के वाई सी यहाँ पे देख सकते हैं यस है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट कर लिए हैं। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे Aadhaar bank account seeding status yes यहाँ पे है। ये अगर तीनों में से कोई एक नो है तो आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, यानी इस किसान को बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। अगर आपका भी स्टेटस में यही शो कर रहा है तो आपका प्रॉब्लम है, आपको सुधारना होगा। लैंड सीडिंग में प्रॉब्लम है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और आने वाले समय में वीडियो के माध्यम से ही बताने वाला हूं कि आप लैंड सीडिंग को आप किस तरह से ऐस कर सकते हैं। तो दो चीज यहाँ पे आपको तीन चीजें हैं, ये तीनों चीजें तीनों चीज यहाँ पे एलिजिबिलिटी के लिए है, जो एलिजिबल आप है कि नहीं है pm kisan का लाभार्थी के जो भी पैसे आपको मिलने वाले हैं उनके लिए आप एलिजिबल है या नहीं है। तो यही चीजें तीन चीज आपको कंफर्म करेगी कि आप एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक पे यहाँ पे काट कूट है यानी नो है, तो नो है तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम है, आपको इसे एस कराना होगा। और एस कैसे होगा आने वाले वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ वीडियो के माध्यम से और मैं अपडेट हो चुका हूँ। बहुत ही जल्द हम वीडियो फिर लेकर के आने वाले हैं। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं व्यू अकाउंट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो भी पैसे मिलने वाले हैं अकाउंट में, कौन कौन से अकाउंट में आपको पैसे मिलने वाले हैं, कौन मेथड से आपको पैसे मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्थ इंस्टॉलमेंट पेमेंट डन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो कि पांचवा इंस्टॉलमेंट इस किसान को मिल चुका है। और यहाँ पे जो पेमेंट मोड है वो आधार के माध्यम से आपको पैसे मिलने वाले हैं। जिस अकाउंट में आपका आधार लिंक है उसी में पैसे आपको मिलेंगे। और देख सकते हैं जो इस किसान का जो भी आधार लिंक है वो कहाँ पे है, झारखंड या स्टेट कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड में इसका यहाँ पे बैंक है, जो कि कोऑपरेटिव बैंक है, उस कोऑपरेटिव बैंक में इसका बेनिफिट मिल रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट क्रेडिट, जिस अकाउंट में क्रेडिट हुआ है पैसा, यहाँ पे देख सकते हैं कि लास्ट में फोर डिजिट आपके सामने यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो फोर डिजिट लास्ट आप इससे आप समझ सकते हैं कि आपके कौन से अकाउंट में पैसे गए हैं। और साथ ही साथ यूटीआर नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, जो पैसा ट्रांसफर किया गया है उसका यहाँ पे यूटीआर नंबर होता है, वो नंबर यहाँ पे शो कर रहा है। साथ ही साथ क्रेडिट वन, कितना तारीख को क्रेडिट हुआ है, पैसे आपके अकाउंट में मिले हैं, यहाँ पे अट्ठाईस नौ दो हजार बाईस का यहाँ पे डेट दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इंफॉर्मेशन था जो कि यहाँ पे अकाउंट का था, और अकाउंट यहाँ पे डिटेल्स आपने देख लिए होंगे। इसके बाद अब नीचे आते हैं तो पूरा तरह से बेनिफिशियरी स्टेटस बदल चुका है।
यहाँ पे एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, आप इसको यहाँ पे ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि पंद्रह दिन पहले अगर आप अकाउंट आधार और अकाउंट में लिंक करवाए थे अपना आधार अकाउंट में, तो वो अपडेट नहीं हो पाया है। पंद्रह दिन के बाद अपडेट होता है वेबसाइट में। तो अगर आप पंद्रह दिन से पहले अपलोड अपडेट कराए होंगे, अकाउंट में आधार लिंक करा, कराए होंगे, तो स्टेटस यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। अगर आप पंद्रह दिन से पीछे करवाए हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो ये इंफॉर्मेशन है आपके लिए महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉलमेंट जो कि आपका चौदहवां इंस्टॉलमेंट मिलने वाला है या नहीं है, कौन सा इंस्टॉलमेंट मिला है, यहाँ पे इस पे क्लिक करके सारा कुछ आप चेक कर पाएंगे। देख सकते हैं सारे इंस्टॉलमेंट यहाँ पे आपके सामने शो कर रहे होंगे, तो आप क्लिक करके सब बारी बारी से देख पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे कि हम यहाँ पे तेरहवां इंस्टॉलमेंट पे क्लिक करते हैं और देखते हैं इस किसान का तेरहवां इंस्टॉलमेंट क्या मिलने मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही हम आते हैं ये F T F T O proceed यहाँ पे नो किया हुआ है और नो कौन रीजन है आपको पहले से पता होगा कि इसका लैंड सीडिंग नो है। लैंड सीडिंग जब तक एस नहीं होगा तब तक इसका पैसा नहीं मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी प्रॉब्लम है यहाँ पे प्रॉब्लम भी बताई दे रहा बताई दिखाई दे रहा है। Land seeding no, land seeding no है जिसके कारण इन किसानों का पैसा नहीं मिलने वाला है। अगर आपका भी लैंड सीडिंग नो है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आने वाले वीडियो में भी बताने वाले हैं कि अगर आपका नो है तो आप अपने मोबाइल के माध्यम से किस तरह से ऐस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में। और।